Hello friends, welcome to ProTalent and I am Nitin Parmar. आप सब लोग अपनी CAT की तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। आज के इस video में मैं आपके साथ एक सीरीज ऑफ डायलॉग शुरू करने की कोशिश कर रहा हूं, जहां पे मैं आपको समय-समय पे ऐसे कुछ मुद्दे बताता रहूंगा कि जहां से आप अपनी CAT की तैयारी को और इफेक्टिव वे में कर सकते हैं। ठीक है, जैसे आज मैं एकदम जीरो से बताऊंगा कि क्या-क्या छोटी-छोटी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, now we all know that CAT is not a very easy exam, it's reasonably a tough exam. क्यों टफ एग्जाम है? पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स है, देश का सबसे नामी कोर्स है, ये नो, जिसमें देश में देश के सबसे अच्छे बच्चे आके कंपटीशन करेंगे, तो हाईली कॉम्पिटिटिव एग्जाम है। पेपर का पैटर्न तो हमें पता ही है कि that is last year में क्वांट के 22 क्वेश्चंस, एलआरडीआई के 20 क्वेश्चंस और आरसीवीए के 24 questions. It's a computer based examination, that is what we know. इस एग्जाम में देश के सबसे अच्छे अच्छे बच्चे which is IIT, NIT या कभी-कभार एम्स, मेडिकल के बच्चे, सीए के बच्चे, ठीक है, हर तरीके के बच्चे आके इस एग्जाम को लिखते हैं। ये सुनो, कुछ लोग इस एग्जाम को पहली बार दे रहे हैं, कुछ लोग उसको 2 बार, 3 बार, 4 बार, 5 बार दे रहे होते हैं। Yes or no? So therefore this exam turns out to be reasonably competitive, this exam becomes reasonably tough, and this exam is also crucial for everyone's career. आपके करियर के लिए इसलिए जरूरी है क्योंकि आपको इस एग्जाम के द्वारा टॉप की कॉलेज में जाने का मौका मिलेगा। टॉप की कॉलेज में जाने का मतलब हो गया टॉप का प्लेसमेंट्स। ये सुनो दोस्तों, तो भैया अपने इस सपने को साकार करने के लिए क्या करना पड़ेगा? बिल्कुल मेहनत करनी पड़ेगी, कुछ हैबिट्स बनानी पड़ेगी। दोस्तों अब आप ये मुझे पूछ सकते हैं कि सर ये तो आप नंबर बता रहे हैं टोटल, ठीक है, ये टोटल नंबर आपके सामने हो गए 66 क्वेश्चंस। क्या क्वेश्चंस नंबर मैं अटेम्प्ट करूं ताकि मेरा स्कोर अच्छा आए? ठीक है दोस्तों, एक रफ अगर मैं टारगेट नंबर आपको बताऊं that if you are looking at 99 percentile, ठीक है दोस्तों, अगर आप 99 परसेंटाइल टारगेट कर रहे हैं then you need to get a score of somewhere around 90 plus. ठीक है, एक क्वेश्चन के 3 मार्क होते हैं। ठीक है, सो यहाँ पे into 3 that makes it to 196, uh, uh, 198 marks. ठीक है ना, दिस इज 198 मार्क्स का पेपर। उस 198 मार्क्स में से अगर आप 90 मार्क्स लाते हैं, ठीक है, which means you are getting 30 questions right.
ठीक है, तो भैया आपका 99 पक्का है, 100 के ऊपर लाओगे तो 99.5 के आजू बाजू आएगा, ठीक है। ये लास्ट ईयर की बात है, हर साल ये नंबर वेरी करता है, ठीक है। तो हम अभी इस माहौल में नहीं जा रहे कि कितने मार्क्स लाने हैं, ठीक है, क्योंकि वो मार्क्स लाने हैं तो कब, जब तैयारी हो जाए, एक अच्छे मार्क्स आ रहे हो, मॉक टेस्ट दे रहे हो बहुत सारे, तब। अभी तो हम शुरुआत कर रहे हैं, लड़ाई लड़ रहे हैं रोज की, ये सुनो। तो भैया ये इसलिए मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि ये ध्यान रहे कि आपको क्लैरिटी रहे कि रोज का काम रोज क्या करना है, ठीक है ना। चलो ग्रेट। पहला, जो भी बच्चा CAT का एग्जाम क्लियर करेगा उस बंदे के मैथ के कॉन्सेप्ट्स एकदम क्लियर होंगे, हवा में नहीं होंगे, ठीक है। आपके टीचर आपको मेहनत से दो घंटा मैथ पढ़ाया, क्वांटिटेटिव techniques के अंदर आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ाया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ाने के बाद टीचर ने आपको बोला कि आपका एक टेस्ट रखेंगे, और बच्चे कुछ भी पढ़े बगैर आ जाते हैं। कितना दुख होता है टीचर को, ये बताइए। ये सुनो, ये अच्छी बात नहीं है, ठीक है। मैथ के कॉन्सेप्ट क्लियर तब होंगे जब आपने क्लास में थ्योरी पढ़ी दो घंटे की और उस थ्योरी के ऊपर मिनिमम 150 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी, ठीक है, तब जाकर आप एक एवरेज लेवल के बच्चों से थोड़ा ऊपर उठ पाएंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन या कोई भी टॉपिक के अंदर। तो मैथ के कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हर बार टारगेट करना है, दो घंटा थ्योरी प्रॉपर पढ़नी है, उसके बाद 150 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। कभी कभार कोई टॉपिक में दो घंटे की जगह पे चार घंटे लग सकते हैं, लगने दीजिए, कोई गलत बात नहीं है, ठीक है। इंपॉर्टेंट पार्ट है कॉन्सेप्ट्स क्लियर करिए, ये सबसे जरूरी है। नंबर टू, एक अच्छी कैलकुलेशन कैपेबिलिटी चाहिए, जहां पे आप एक बार कैलकुलेट करते हो तब आपकी एक बार में एक्यूरेसी अच्छे से आ रही है, और आपके पास जो जो नंबर सॉल्व करने का जो है आपके सामने, वो नंबर्स को सॉल्व करने के लिए आपके पास अलग-अलग मेथड है, उनमें से सबसे तेज क्या हो सकती है वो आइडेंटिफाई करके स्पीड में सॉल्व करना जरूरी है। आपका ब्रेन, ठीक है, क्विकली डिसीजन लेने के काबिल होना चाहिए कि क्या मेथड से इसको मैं सॉल्व करूंगा, बहुत सारी मेथड है, पकड़ूंगा कौन सा, ठीक है। ये कैपेबिलिटी आपके पास होनी चाहिए। ये आएगी कहां से? जब आप प्रैक्टिस करते हो कॉन्शियसली, आंखें बंद करके प्रैक्टिस मत करो, ठीक है। क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो तो प्रैक्टिस ऐसे करो कि आपको ये पता रहे कि मैं यहां पे बेहतरीन मेथड कैसे अडॉप्ट कर सकता हूं।
Reading capacity is very important. My dear students, अगर आपने आपकी वोकैब के ऊपर इंप्रूव करने के लिए डेली कुछ काम नहीं कर रहे हो तो बिल्कुल गलत कर रहे हो। आपके लिए मैं वीकली तगड़ा वोकैब का सेशन लेता हूं, ये सर नो, ठीक है। उस वीकली सेशन के अलावा आपको कोर्स में एक डेली वोकैब का मॉड्यूल दिया गया है, प्लीज उसको खत्म करिए। डेली एक वीडियो और उस एक वीडियो के साथ 15 क्वेश्चंस प्लीज खत्म करिए। वोकैब वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। दूसरा पार्ट, रीड डेली न्यूज़पेपर्स। अखबार डेली पढ़िए, एक घंटे तक अखबार रोज पढ़िए, कैपेसिटी डेवलप करिए कि कॉम्प्लेक्स चीजों को आप पढ़ पाते हो, समझ पाते हो और उसमें से आप इंटरप्रेट कर पाते हो। The best way is you read a newspaper article, एक बार पढ़ लिया फिर उसको बंद कर दीजिए, उसकी समरी लिखिए, ठीक है। In 5 minutes you should be in a position to provide detailed summary of whatever you have read. This is very crucial, ठीक है, ये आपके लिए बिल्कुल जरूरी है। ती-, चौथा point, English language is a sine qua non. What do you mean by sine qua non? अगर नहीं पता है तो CAT कैसे दे रहे हैं भैया, समझ रहे हो ना? साइने क्वा नॉन अगर आपको नहीं समझ में आया तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। साइने क्वा नॉन का मतलब होता है without this it will not work, ठीक है। Without having good command over English, ठीक है, you can not crack your CAT. आप समझ सकते हैं कि CAT की परीक्षा के अंदर सबसे ज्यादा number of question are coming from English. कितने क्वेश्चंस है? 24। उन 24 में से 22 तो अटेम्प्ट होने चाहिए ना, 21 तो होने चाहिए, 20 तो होने चाहिए, तब जाकर 99.5 परसेंटाइल के ऊपर आएगा, तब जाकर अहमदाबाद, बैंगलोर, कोलकाता आपको बुलाएगा। सही बात है ना? ग्रेट। तो अब इसको इंप्रूव करें कैसे? स्टेप बाय स्टेप। बहुत सिंपल सी बात है। वोकैब मैंने बताया वीडियो से करिए, हमने आपके लिए पूरा वीडियो अवेलेबल करके रखा हुआ है, नंबर 1। नंबर 2, word power made easy नाम की बुक अवेलेबल है, आप वहां पे ध्यान दीजिए। तो वोकैब के ऊपर आप ध्यान दे रहे हो, साथ में लॉजिक के ऊपर ध्यान दीजिए। किधर ध्यान दीजिए भैया? लॉजिक, ठीक है, नॉट लॉजिकल रीजनिंग वाला logic, but whatever is written in the verbal front, ठीक है, सेंटेंसेस एक दूसरे के साथ कैसे कनेक्ट होते हैं, developing an idea about what is a conclusion, what is the unstated premise, what is assumption, what is inference, ठीक है, है ना, how do you strengthen the argument, how do you weaken the argument, that is very crucial. If your teacher is able to help you to learn all this, that means you are in right hands. अगर आपके टीचर आपको ये बता पा रहे हैं कि लॉजिक इंपॉर्टेंट है, तो आप सही हाथों में हैं। प्लीज उसका भरपूर यूज करें, ठीक है, बराबर है। ध्यान रहे, बगैर लॉजिक आप इंग्लिश को क्रैक नहीं कर पाएँगे, बगैर वोकैब इंग्लिश को क्रैक नहीं कर पाए, और साथ में ग्रामर पे भी ध्यान देना जरूरी है। Then comes number 5, complex data analysis is must. Complex data analysis आप समझ सकते हैं, आपका एलआर और DI, that is logical reasoning और डेटा इंटरप्रिटेशन का जो सेक्शन है उसके पीछे कोई थ्योरी तो अवेलेबल नहीं है। आप देख रहे हैं कि हर साल CAT के अंदर पजल बेस्ड जो क्वेश्चंस आते हैं हर बार नए आते हैं और उसके पीछे कोई थियोरेटिकल एस्पेक्ट नहीं है। The only aspect is ability to handle graduate level data, simple. और इसके लिए करना क्या पड़ेगा, एकदम बेसिक से एक जॉर्ज समर्स की किताब उठाइए, दिन में 2 या 3 पजल सॉल्व करिए, ठीक है। वीकली जो आपको करीबन हम 60 से लेकर 100 क्वेश्चन के बीच में जो प्रैक्टिस देते हैं वीकली, प्लीज उसको करिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वीकली टारगेट है आपका कि आपकी बुकलेट खत्म हो जानी चाहिए। और जब हम बोलते हैं कि बुकलेट खत्म हो जानी चाहिए, हमारा मकसद है कि एक बार नहीं बेटा, 2 बार, ठीक है, 2 बार आपकी बुकलेट आपके हाथों से सॉल्व हो जानी चाहिए, ठीक है। आपका confidence वो काफी बढ़ाएगा, ठीक है, बराबर है। Number 6, sitting for long hours. आपकी परीक्षा 2 घंटे की है, actual CAT is of 2 our. आपको 1 घंटे पहले रिपोर्ट करना है, which means आप घर से आधे या 1 घंटे पहले निकलेंगे। सो बेसिकली आप 4-1 घंटे तक एग्जाम के माहौल में हो, ठीक है, और वो प्रेशर हैंडल करते आना चाहिए। और वो प्रेशर हैंडल करने के लिए आपको लंबा बैठने की कैपेसिटी होनी चाहिए ना। अगर आप 30-40 मिनट के बाद पक जाते हो, आपको ब्रेक चाहिए, आपको अपना फोन उठाना पड़ेगा, है ना, तो गलत बात है। स्नैपचैट, इंस्टा, ये सब आपको जो समय समय पे हर 20-20 25-25 मिनट पे चाहिए ना, वो बिल्कुल गलत बात है, ठीक है, ना करें ऐसा, ठीक है, अपने लाइफ के साथ छेड़खानी ना करें, ठीक है, है ना। आप अपने करियर को आगे बढ़ाइए दोस्तों, पॉजिटिवली लीजिए। CAT आपको ये हर साल बताता है कि बेटा अगर ये सब चीज़ तुम नहीं करते हो तो तुमसे तो भैया ना हो पाए, ठीक है। सो अब बात ऐसी है कि सबको पता है कि प्रैक्टिस करना, रेगुलर टेस्टिंग करना, ये सबको पता है। इनफैक्ट आप सब लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, आपको ये सब मैंने जो बताया वो जानकारी है, ठीक है। आपको ये भी पता है कि CAT में सक्सेस पाने के लिए क्या करना है, ये सबको पता है। पर फिर भी क्यों सिर्फ top 1% स्टूडेंट्स, that means क्यों सिर्फ 99 परसेंटाइल के ऊपर वाले बच्चों को सक्सेस मिलती है, that means they are getting into the CAT, that is into the IIMs. The big reason is कि ठीक है, क्यों बहुत कम लोग वहाँ तक पहुँच पाते हैं, the difference is the level of their preparation.
आप में से बहुत सारे लोग प्रिपेयर तो कर रहे हैं, पर वो प्रिपरेशन वो लेवल की नहीं कर रहे जिस लेवल पे टॉप वन परसेंटेज के बच्चे पहुँचते हैं। टॉप वन परसेंटेज वो बच्चा है जो कंटिन्यूअस मेहनत करता है और कंसिस्टेंटली मेहनत करता है। सात दिन में से दो दिन बिल्कुल चार्ज्ड अप है, आँख खुल गई उसकी, मेहनत कर रहा है, बाकी चार दिन दिखता ही नहीं है। क्लास में भी ऐसा होता है ना, ठीक है ना, आप रेगुलर नहीं होते हो क्लास में। आप में से बहुत सारे लोग पता नहीं अलग-अलग कारणों की वजह से छुट्टी लगाते हो। मुझे तो यह समझ नहीं आता कि छुट्टी कैसे लग सकता है। सर बीमार हूँ इसलिए नहीं आया, सर आज कॉलेज में फलाना काम था इसलिए नहीं आया, सर आज है ना फलाना का घर में ये काम था इसलिए नहीं। ठीक है, क्या मजाक बना के रखा है। CAT की परीक्षा है ना नवंबर में आ रही है, 26 तारीख को आपकी परीक्षा है। 26 तारीख की परीक्षा के लिए अगर आप इस तरीके से तैयारी करेंगे तो नहीं चलेगा ना। देखो, नॉलेज होना एक अलग बात है, उसको एग्जीक्यूट करना अलग बात है। ठीक है, आप और मैं टीवी पे बैठे बैठे मैच देख के जरूर बोल सकते हैं कि अरे ऐसे बॉल नहीं डालनी थी, अरे ये बॉल पे तो सिक्स मारना था, पर वहाँ पिच पे खड़े होकर ठीक है से काम करना अलग बात है। आपको जाना है उस पिच पे और उस पिच पे जाके लड़ाई लड़नी है। सिर्फ नोइंग से कुछ नहीं होगा, डूइंग करना पड़ेगा। डेली बेसिस के ऊपर डूइंग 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 के बगैर नहीं चलेगा भाई। समझ लो इस बात को, ये अंदर मन में ठान लो कि तुम्हारा डूइंग के बगैर नहीं चलने वाला। सो दोस्तों, आपके level of preparation comes from yourself. आप अपने अंदर झाँक कर देखो कि जब आप पढ़ाई करते हो, क्या आप अपने आप को उस एक्सेलेंट लेवल पे ले जाने के लिए तैयार हो? क्या आप उस टॉप लेवल पे अपने आप को बढ़ाने के लिए तैयार हो? रोज रात को सोने से पहले अपने आप से यह पूछ, पूछ सकते हो कि मैं, क्या मैंने आज उतनी मेहनत करी कि मुझे वो टॉप वन परसेंट में पहुँचा सकता है पूरे India में? हाँ, अच्छी बात है ना, तो सो मत जाओ, जागो, काम करो, मेहनत करो, है ना, ये जरूरी है दोस्तों। एक्सेलेंस लाओ, टॉप में जाना है, यही फोकस के साथ आगे बढ़ो। तुम अगर ये नहीं ध्यान रखते हो, तुमने ये फोकस नहीं किया है, तो फिर किया ही क्या। तुम्हारी लाइफ का एक ही तो मंत्र है, पढ़ाई। पढ़ाई के अलावा और कुछ काम है क्या तुम्हारे पास? कुछ काम नहीं है, कोई काम नहीं है। और अगर तुम मुझे कोई काम बताते हो तो तुम अपने आप को झूठ बोल रहे हो, ये समझो।
समझ आ रही है बात? ठीक है, लगो तपस्या में, ये समय आया है तपस्या में लगने का। ठीक है, so what are the crucial factors keep in mind? Number one, it's a timed test. CAT is a timed test, so make sure whatever you practice, you practice within a time limit. लड़ाई उस बात की है, प्रैक्टिस करो, इसमें समय लगता है। CAT is a computer based test, so screen reading is very important. Screen reading practice is very important. ठीक है, so ideally focus a lot on learning from your screen, that is very important. And then CAT is a test of accuracy. Accuracy का एग्जाम है भैया, मैंने आपको अभी बताया 66 क्वेश्चन में से 30 क्वेश्चन भी अगर तुम्हारे राइट हुए तो भाई है ना तुम्हारा 99 परसेंटाइल पक्का है। Yes or no? Which means you must have clarity on every topic. Clarity to that utmost level. Superficially कुछ नहीं चलेगा. So what are the success factors for you in the CAT? Number one, your strong comprehension skill. Develop this. How do you develop? By reading newspaper. Read in one go, understand it fully, develop a summary. Number one. Number two, pursuing long fluctuating journey of preparation. Preparation के अंदर बहुत फ्लक्चुएशन आएंगे, कभी कोई चीज पसंद आएगी तो बड़ा मजा आएगा, कभी नहीं आएगा, ठीक है, तो बड़ा दुख होगा, कभी मेहनत करी स्कोर नहीं आया, कोई नहीं, स्कोर नहीं आया, अगली बार फोड़ेंगे, ये विचार के साथ आगे बढ़ेंगे। तगड़ी क्वांटिटेटिव स्किल चाहिए भाई, कौन तो तगड़ा चाहिए, गुड रीजनिंग एबिलिटी चाहिए, रीजनिंग इतना स्ट्रांग चाहिए कि कोई भी तरीके का क्वेश्चन आपकी आंखों के सामने होगा तो आप कर पाओगे। तो आपको थ्री ए strategy फॉलो करनी है, एक्वेंट, एक्वायर, एक्सेलरेट। क्या थ्री ए है? Acquaint, acquire, accelerate. Acquaint, have fundamental knowledge. Acquaint yourself with the syllabus, acquaint yourself with the topic, acquaint yourself with all the areas. That will take a lot of time. Then comes acquire. क्या acquire करेंगे? Speed and accuracy. Acquire methods to crack questions and then accelerate, move at fast pace, write lot of mocks. ठीक है, तीन से चार महीना लगता है, दिन, दिन में तीन घंटे लगाने पड़ते हैं जहां पे आप अपना सिलेबस कंप्लीट करेंगे और आप एटलीस्ट सौ questions from every topic of LRDI करेंगे, हजार वर्ड्स करेंगे, न्यूज़पेपर रीडिंग कैपेसिटी डेवलप करेंगे, 500 आरसी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे और अपनी स्टेमिना डेवलप करेंगे। ये आपका तीन से चार महीने का टाइम होना चाहिए। अभी अपन जून में बैठे हैं, नवंबर में एग्जाम है, ठीक है। अब ये पार्ट तो तीन चार महीना तो नहीं लगना चाहिए, कितना लगना चाहिए, ठीक है, मैक्सिमम दो महीना अगर आप नए नए स्टूडेंट हो तो, ठीक है। आप काफी समय से तैयारी कर रहे हो तो आपको एक महीने में ये कर देना है भैया, this is important. Then comes next stage, ये आएगा आपका एक्वायर, सेक्शनल टेस्ट देते रहने हैं, पच्चीस सेक्शनल टेस्ट देने हैं। आपको याद होगा आपके ये मेथड के अंदर हमने आपको CAT हडल के अंदर कुछ मतलब सौ टेस्ट दिए थे, ठीक है, एकदम बेसिक लेवल के। अब हम आपको यहां पे देंगे ऐसे पच्चीस सेक्शनल टेस्ट, ये आएंगे आपके पास जुलाई की शुरुआत में, जो आपकी वीक एरिया को आइडेंटिफाई करने में मदद करेगा, आपकी डिसीजन मेकिंग स्किल्स को इंप्रूव करने में मदद करेगा, आपकी रीडिंग कैपेसिटी को इंप्रूव करने के लिए मदद करेगा, ठीक है, और आपका स्टेमिना बढ़ाने में मदद करेगा। तीन घंटे सफिशिएंट है, ठीक है। एंड then बाद में आएगा आखिरी के दो महीने विच इज एक्सेलरेट, पांच से छह घंटे लगाने हैं, मॉक लिखने हैं, मिनिमम पच्चीस मॉक्स, इससे कम चलेगा नहीं, इससे कम चलने वाला नहीं है, ठीक है। तो मॉक लिखने हैं, मॉक लिखकर अपनी कैपेसिटी को और आगे बढ़ाना है। तो ये है भैया ProTalent की तरफ से आपको सपोर्ट। मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको वीकली जो टारगेट मिलते हैं प्लीज उसको कंप्लीट करें। नंबर वन, ठीक है, वीकली टारगेट क्या है? मैथ के दो सौ क्वेश्चंस नंबर वन, एलआरडीआई के सौ क्वेश्चंस, इंग्लिश में फाइव वर्ड्स पर डे वाला मॉड्यूल के, है ना, seven sessions, seven into five, thirty five words, एक आरसीवीए का टेस्ट, ठीक है, plus newspaper reading on a daily basis. ये आपका काम है, ठीक है। अगर आप ये करोगे अगले कुछ महीने, ठीक है, और फिर उस सब उसके बाद कुछ नया काम आएगा वो आप करोगे तो धीरे धीरे अपने CAT तक पहुंचोगे। दोस्तों ये मान के चलिए कि मैं आपके लिए बिल्कुल बैठा हूं, मैं हूं आपको एंड तक खींच के लेके जाऊंगा, ये पक्का है, ठीक है, ये पक्का है कि मैं तुम्हारे लिए बैठा हूं, तुम्हें काम करना है, ठीक है। ये तुम करोगे तो तुम्हारा ब्रेन डेवलप होगा, ये तुम करोगे तो तुम्हारी डिसीजन मेकिंग बढ़ेगी। मैं तुम्हारे लिए पूरा का पूरा सिस्टम सेट करके रख दूंगा, रेगुलरली मोटिवेट करूंगा, रेगुलरली गाइड करता रहूंगा, सही सही समय पे सही सही इंफॉर्मेशन देता जाऊंगा, ठीक है, बराबर है। कहीं अटकोगे तो मैं वहां पे आके सॉल्व करके दूंगा, हर छोटे छोटे प्रॉब्लम सॉल्व करके दूंगा तुम्हारे।
पर दोस्त करना तो तुम्हें पड़ेगा ना, ठीक है। क्या मुझे कमिट करते हो? ठीक है, I was shocked from yesterday's performance, therefore I thought कि मैं अब रोज आपको कोई ना कोई तरीके से सही राह दिखाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। और मैं तैयार हूं, क्या आप मेरे साथ लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं? हाँ, कमेंट बॉक्स में लिखिए, दिस इज वेरी क्रूशियल, ठीक है। चलिए, great, thank you very much for watching this and all the best.